नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Technical masti चैनल पर। और आज मैं लेके आया हूं पोको का C3 और रियलमी का नार्जो 20A। दोनों मोबाइल का comparison करेंगे एक साथ, देखेंगे कौन सा मोबाइल आपके लिए सबसे बेस्ट है। तो दोनों मोबाइल आते हैं कुछ ऐसे पैक होके। दोनों मोबाइल के बॉक्स में आपको कहीं पर भी मोबाइल का डिजाइन देखने को नहीं मिलता है। बैक साइड में आपको थोड़े बहुत हेडलाइन फीचर्स देखने को मिलते हैं, जिन्हें मैं वीडियो में आगे बताता रहूंगा। मोबाइल बॉक्स के अंदर आपको मिलते हैं मिनी बॉक्स, जिस पर आपको लगी मिलती है सिम इजेक्टर पिन और क्विक स्टार्ट गाइड और यूजर मैनुअल। इसके बाद स्मार्टफोन, 10 वॉट के चार्जर अडेप्टर, जिनकी आउटपुट रेटिंग आपको मिलती है 5 वोल्ट 2 एम्पियर की। Normal micro USB cable, cable की लेंथ और क्वालिटी के मामले में आपको realme narzo 20a में ज्यादा अच्छी केबल मिलती है। और ये है दोनों स्मार्टफोन, साइज लगभग एक जैसा है दोनों स्मार्टफोन का। दोनों में आपको मिलती है water drop notch display. Poco C3 में आपको कोई भी स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं मिलता है। realme narzo 20a में आपको स्क्रैच गार्ड लगा हुआ मिल जाता है। तो जब भी आप मोबाइल परचेस करो तो एक टेम्पर्ड ग्लास उसी टाइम लगा लीजिए, स्क्रैचेस आने के काफी ज्यादा चांस बने रहते हैं। और ये है दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड का लुक। पोको C3 में आपको डबल टोन डिजाइन देखने को मिलता है, ऊपर की साइड मैट फिनिश और नीचे आपको रेजेस देखने को मिलते हैं जिन पर स्क्रैचेस कम आते हैं और ग्रिप अच्छी बनी रहती है। नार्जो 20a में आपको वी शेप में लाइनिंग देखने को मिलती है जिन पर आपको रेजेस मिलते हैं और इसमें भी आपको ग्रिप अच्छी मिल जाती है, साथ ही इन पर स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं। पोको C3 में आपको राइट साइड में पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स एक साथ मिल जाते हैं। नार्जो 20a में आपको पावर ऑन की राइट साइड में मिलती है। ऊपर की साइड आपको पोको C3 में 3.5 mm का ऑडियो जैक दिया गया है। नार्जो 20a में आपको बिल्कुल प्लेन देखने को मिलता है। मोबाइल के लेफ्ट साइड में आपको दोनों मोबाइल में मिलती है सिम ट्रे, जहां पर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ यूज कर सकते हैं। वॉल्यूम रॉकर्स आपको नार्जो 20a में लेफ्ट साइड में मिलते हैं। मोबाइल के नीचे की साइड आपको नार्जो 20a में 3.5 mm का ऑडियो जैक मिल जाता है। बाकी दोनों मोबाइल में आपको प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और मीडिया स्पीकर नीचे की साइड दिया गया है। नार्जो 20a में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। पोको C3 में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन के रियर में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। पोको C3 में आपको 13 मेगापिक्सल का वाइड एंगल प्राइमरी कैमरा मिलता है। realme narzo 20a में आपको 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल प्राइमरी कैमरा दिया गया है। इसके बाद 2 मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसर कैमरा आपको दोनों स्मार्टफोन में और 2 मेगापिक्सल के माइक्रो कैमरा दोनों स्मार्टफोन में मिल जाते हैं with LED flash light. Front में ड्रॉप नॉच के अंदर आपको पोको C3 में 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, और realme narzo 20a में आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। दोनों मोबाइल की पावर को कर दिया है ऑन और ब्राइटनेस को भी कर दिया है फुल। दोनों मोबाइल में आपको डार्क मोड का ऑप्शन भी मिल जाता है और इसे इनेबल करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस हमें देखने को मिलता है। दोनों स्मार्टफोन में आपको डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छी मिल जाती है। स्क्रीन ब्राइटनेस के मामले में आपको realme narzo 20a में ज्यादा ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिलती है। आइकन कुछ इस टाइप के आपको दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिलते हैं। यूजर इंटरफेस देखें तो स्क्रॉल अप करने पर यहाँ आपको सारी की सारी ऐप्स देखने को मिल जाती है। पोको C3 में आपको कई फालतू प्री इंस्टॉल ऐप दी गई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फालतू के गेम यहाँ पर कई आपको पहले से इंस्टॉल हुए मिल जाएंगे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं। Realme narzo 20a में आपको सारी की सारी यूजफुल ऐप दी गई है, ज़्यादा फालतू की प्री इंस्टॉल ऐप नहीं दी गई है। और अब बात करते हैं डिस्प्ले की। पोको C3 में आपको 6.53 इंच की H D plus I P S L C D मिलती है। नार्जो 20a में आपको मिलती है 6.5 इंच की H D plus I P S L C D. Aspect ratio दोनों का ट्वेंटी इज टू नाइन का। स्क्रीन रेजोल्यूशन भी बिल्कुल same seven twenty into sixteen hundred pixel. Pixel density two sixty nine P P I की आपको पोको C3 में और टू सेवेंटी पी पी आई की नार्जो 20a में मिलती है। दोनों मोबाइल में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। स्क्रीन प्रोटेक्शन की बात करें तो पोको C3 में आपको पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है और नार्जो 20a में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया गया है। मोबाइल की हाइट आपको पोको C3 में मिलती है 164.9 मिलीमीटर, नार्जो 20a में 164.4 मिलीमीटर। थिकनेस 9 mm की मिलती है पोको C3 में, 8.9 mm की मिलती है आपको realme narzo 20a में। वेट की बात की जाए तो 194 ग्राम का पोको C3 और 195 ग्राम का realme narzo 20a। दोनों स्मार्टफोन की सेटिंग को कर लिया है ऑन। MIUI version आपको मिलता है पोको में 12.0.1 का, Realme UI version आपको मिलता है 1.0 का नार्जो 20a में। दोनों मोबाइल में आपको एंड्रॉयड वर्जन मिल जाता है 10Q। दोनों थ्री जी बी वेरिएंट है, आपको दोनों में थ्री जी बी रैम मिल जाती है, थर्टी टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज और पोको C3 में आप पाँच सौ बारह जी बी तक का मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। नार्जो 20a में आप दो सौ छप्पन जी बी तक का मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। प्रोसेसर आपको 2.30 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर मिलता है पोको C3 में, 2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर मिलता है नार्जो 20a में। चिपसेट की बात करें तो पोको C3 में आपको मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी फाइव का चिपसेट दिया गया है और नार्जो 20a में आपको मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 665 का। प्रोसेसर के मामले में नार्जो 20a काफ़ी आगे निकल जाता है पोको C3 से। नार्जो 20a में अगर आपको गेमिंग का शौक है तो आप गेमिंग भी इसमें आसानी से कर सकते हैं। पोको C3 में आपको मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी फाइव दिया गया है जिसमें गेमिंग इतनी अच्छी नहीं चलती है। दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को हमने नॉर्मल मोड में कर लिया है ऑन। तो कैमरा क्वालिटी अगर आपको ज़्यादा कलरफुल कैमरा पसंद है तो आपको नार्जो 20a का कैमरा काफ़ी पसंद आएगा। पोको C3 में आपको उतना खास कैमरा नहीं दिया गया है, जितना आपको नार्जो 20A में मिल जाता है। बाकी दोनों मोबाइल में आपको पोर्ट्रेट का ऑप्शन भी मिल जाता है। मोर में देखें तो यहाँ पर आपको दोनों स्मार्टफोन में टाइम लैप्स का ऑप्शन दिया गया है और पोको C3 में आपको स्लो मोशन नहीं दिया गया है। Realme Narzo 20A में आपको स्लो मोशन का ऑप्शन भी मिल जाता है। और ये है दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा। तो सेल्फी कैमरा भी आपको नार्जो 20A का ज्यादा पसंद आएगा। 8 मेगापिक्सल का आपको इसमें सेल्फी कैमरा दिया गया है, जिसमें आपको फिजिकल अपर्चर मिलता है f2.0 का और पोको C3 में आपको f2.2 का फिजिकल अपर्चर मिलता है। दोनों स्मार्टफोन में आपको मिलती है 5000 mAh की बैटरी। और अब बात कर लेते हैं दोनों मोबाइल के प्राइस की। पोको C3 आपको मिलता है seven thousand nine hundred ninety nine rupees में, जो कि कुछ दिन पहले सेल में आपको मिल रहा था सात हज़ार पाँच सौ रुपये में, लेकिन अभी प्राइस ऊपर हो गया है। वहीं नार्जो 20A आपको मिलता है पाँच सौ रुपये और खर्च करने पर, यानी कि eight thousand four hundred ninety nine rupees में। दोनों स्मार्टफोन अपने प्राइस के हिसाब से काफी अच्छे हैं, लेकिन realme narzo 20A में आपको ज्यादा अच्छा प्रोसेसर मिल रहा है, साथ ही फिंगरप्रिंट सेंसर मिल रहा है। पोको C3 में आपको कोई फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दिया गया है, इसमें आपको नॉर्मल यूज के लिए प्रोसेसर दिया गया है। अगर आपको ज़्यादा शौक नहीं है हैवी ऐप यूज़ करने का, गेमिंग का, तो आप पोको C3 को परचेज कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा मोबाइल है। लेकिन अगर आपको गेमिंग का शौक है, ज़्यादा हैवी ऐप यूज़ करते हैं, तो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा realme narzo 20A। बाकी आप कमेंट बॉक्स में बताइए आपको दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा मोबाइल पसंद आया, कौन सा मोबाइल आप परचेज करना चाहोगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली unboxing के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।